Central Bank का bank statement एक दिन में एक से अधिक बार कैसे निकालें और एक साल से अधिक भी कैसे निकालें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है। एक बैंक का ही एप्लीकेशन है सेंट मोबाइल, इसको आपको डाउनलोड करना है। दोस्तों जब तक डाउनलोड हो रहा है आपसे एक ही एक ही रिक्वेस्ट करना चाहेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि आप मेरे वीडियो में हंड्रेड परसेंट भरोसा कर सकते हैं कि हम आपको सही सही जानकारी देंगे। तो इसको ओपन करेंगे और यहाँ देखिए ये परमिशन मांग रहा है कुछ, तो परमिशन पे अलाउ करेंगे और जो भी अलाउ मांग रहा है अलाउ कर दें। और थोड़ा यहाँ देखिए नीचे में सेटिंग का ऑप्शन आया है, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ आपका लोकेशन सर्विस के ऊपर में क्लिक करेंगे, ऑन हो गया। उसके बाद आपको बैक चले जाना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। ये फेचिंग लोकेशन जो ले रहा है और प्लीज़ वेट भी लिख रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लें। उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ रजिस्टर के ऊपर में क्लिक करना होगा। इस अकाउंट को सबसे पहले इस अकाउंट में आपको रजिस्टर करना होगा। उसके बाद एक्सेप्ट के ऊपर में क्लिक करना होगा और यहाँ से आप चाहे तो अपना सी I F number डाल के सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। सी I F number नहीं है तो अकाउंट नंबर यहाँ से डालेंगे, यहाँ से अकाउंट नंबर के ऊपर में क्लिक करेंगे, अकाउंट नंबर डालेंगे, सबमिट सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। तो मेरे पास सी I F number है, सी I F number डालेंगे, सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। उसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन आएगा तो प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक कर देंगे, अलाउ मांगेगा तो अलाउ कर देंगे और थोड़ा सा आपको वेट करना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड के ऊपर में क्लिक रहे, रहेगा ही और यहाँ डेबिट कार्ड का नंबर भरेंगे, एटीएम का जो नंबर है वो भर देंगे और एक्सपायरी मंथ भरेंगे, एक्सपायरी ईयर भरेंगे, सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है इसके ऊपर में क्लिक करेंगे, इंटरनेट बैंकिंग का यूजर नेम देंगे, पासवर्ड देंगे, सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। अगर आपके पास दोनों नहीं है तो यहाँ तीसरा नंबर पर क्लिक करेंगे, I have branch generate token. आपको ब्रांच जा, इसके लिए बैंक जाना होगा, बैंक से एक टोकन आईडी मिलेगा और टोकन नंबर मिलेगा और इस टोकन नंबर को यहाँ पे डालेंगे और सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। उसके बाद सबसे पहले हम लोगों के पास, मेरे पास एटीएम कार्ड है, इसी के ऊपर में क्लिक करेंगे फर्स्ट वाले पे। यहाँ अपना एटीएम कार्ड का नंबर भरेंगे, एटीएम, और उसके बाद एटीएम कार्ड का एक्सपायरी मंथ भरेंगे, ईयर भरेंगे, सबमिट के ऊपर में क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ सक्सेस लिखा गया है, debit card validation successful complete successfully. उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ ट्रांजेक्शन का लिमिट चौबीस घंटे के अंदर पचास हज़ार दे रहा है, ओके कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से देखिए यूजर आई यूजर नेम डालना है, पासवर्ड डालना है, लॉगिन के ऊपर में क्लिक करना है। मेरा ऐसा ऑप्शन इसलिए आ रहा है कि मेरा अकाउंट पहले से बना हुआ है, आपका न्यू अकाउंट होगा तो यूजर आईडी भी बनाने का ऑप्शन आ जाएगा, पासवर्ड भी बनाने का ऑप्शन आ जाएगा जिसको एम पिन भी बोलते हैं। उसके बाद आपको एक टी पिन बनाने का भी ऑप्शन आ जाएगा। तीनों को आपको बना के उसके बाद यूजर नेम डालिएगा, आप पासवर्ड डालिएगा, टी पिन जो होता है वो डाल के लॉगिन के ऊपर में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आप अकाउंट में लॉगिन हो गए हैं, उसके बाद इसको ओके कर लेंगे तो आप अकाउंट में आप जो है लॉगिन हो गए हैं। इस अकाउंट में बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं, लेकिन सारा कुछ हम बताएंगे नहीं, सारा कुछ के लिए अलग से वीडियो बना के रखे हुए हैं, आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं। अगर वीडियो में और भी चीज़ बताएंगे तो बहुत बड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा। हम आपको सिर्फ बताने वाले हैं कि आप स्टेटमेंट एक से एक एक दिन में एक से अधिक बार कैसे निकाल सकते हैं, एक साल से अधिक भी कैसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए रिसेंट ट्रांजैक्शन लिखा हुआ है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे।
थोड़ा सा वेट कर लेंगे। वेट जैसे कीजिएगा, यहाँ स्टेटमेंट है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ कस्टम डेट के ऊपर में क्लिक करेंगे। यहाँ से अपना डेट चुन लेंगे कब से कब आपको निकालना है और एक बार में कम से कम छः मंथ मंथ का ही निकालना है। तो यहाँ से डेट चुन लें। जैसे डेट चुन लेंगे कब से कब तक निकालना है, उसके बाद सर्च के ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको दो ऑप्शन आ जाएगा। एक तो आप ईमेल आईडी पे आप अगर मंगाना चाहते हैं तो ईमेल आईडी के ऊपर में क्लिक करेंगे, लेकिन ईमेल आईडी पे मंगाने के लिए सबसे पहले आप इस अकाउंट में ईमेल आईडी को ऐड कराना होगा। ऐड कराने के लिए आपको ब्रांच जाके एक बार ऐड करा दीजिएगा तो अपने ईमेल आईडी पे भी आप स्टेटमेंट को मंगा सकते हैं, और नहीं तो आप मोबाइल में जो है मोबाइल में डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो फिलहाल मोबाइल में डाउनलोड करके आप रख सकते हैं। तो यहाँ डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर में क्लिक करेंगे और ये आपके बैंक मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए ये आपका मोबाइल जो होता है उसमें फोल्डर बोल रहा है, चॉइस फोल्डर के ऊपर में क्लिक करेंगे। कौन सा फोल्डर में आप लेना चाहते हैं उसके ऊपर में क्लिक करेंगे। आप चाहे तो न्यू फोल्डर भी बना सकते हैं। तो मेरा फोल्डर पहले से बना हुआ है तो हम इसी में लेना चाहते हैं, तो यूज this folder के ऊपर में क्लिक करेंगे, अलाउ करेंगे तो मेरा वही फोल्डर में ये चला गया है। और यहाँ से बोल रहा है पीडीएफ डाउनलोड सक्सेसफुली हो चुका है, नोट। लेकिन आप जो पीडीएफ को ओपन कीजिएगा तो इसमें पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड क्या दीजिएगा, आपका जो सीआईएफ नंबर का ला फर्स्ट का चार अक्षर दीजिएगा, यानी आपका जो C I F number customer ID होता है उसका फर्स्ट चार नंबर दीजिएगा और अपने मोबाइल का फर्स्ट चार अक्षर दीजिएगा। इसके बाद इसको ओके करें और यहाँ से देखिए पासवर्ड मांग रहा है तो पासवर्ड में हम अपना सी I F का चार अक्षर देते हैं, उसके बाद मोबाइल नंबर का चार अक्षर देते हैं और उसके बाद देखिए ओपन करेंगे तो ये मेरा देखिए ये मेरा स्टेटमेंट ओपन हो चुका है। तो इस ढंग से स्टेटमेंट को आप देख सकते हैं और कब से कब तक का है तो यहाँ डेट भी रहता है, देखिए यहाँ डेट भी है तो आप अपने कॉपी कलम में लिख लें। उसके बाद फिर से आप छः मंथ का एक बार में निकल गया और फिर से आप उसी ऐप में जाके फिर से छः मंथ का निकाल लें, फिर से छः मंथ का निकाल लें, फिर से अगर दो साल का निकालना है तो चार बार निकाल लें और दो साल से अधिक निकालना है तो पाँच बार निकाल लें और छः बार निकाल लें। ऐसे करके तीन साल का निकालना है तो छः बार भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आराम से निकल जाएगा। एक दिन में आप एक साल, डेढ़ साल, दो साल, अढ़ाई साल, तीन साल तक का निकाल सकते हैं। तो आप अभी तक देखे होंगे कि एक, एक बार में स्टेटमेंट एक ही बार निकलता है। पहले भी मेरा वीडियो, वीडियो बनाए हैं, उसमें बताए हुए हैं कि आप एक दिन में एक ही बार स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, लेकिन इसमें हम आपको बता दिए कि एक से अधिक बार कैसे आप स्टेटमेंट निकाल सकते हैं एक दिन में और अपना एक साल से अधिक भी कैसे निकाल सकते हैं। और इसका पासवर्ड भी क्या है, तो सी एफ नंबर का फर्स्ट का चार अक्षर और मोबाइल नंबर का फर्स्ट का चार अक्षर, तो ये आपका पासवर्ड हो जाएगा। तो इस ढंग से आराम से आप निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि हम आपको अच्छे से समझा सके हैं, बता सके हैं। अगर आपको लगता है कि हम सही सही आपको ईमानदारी से सही सही बता, बताए हैं, सही सही जानकारी दिए हैं, तो जाते हुए मेरे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ऐसे ही कीजिएगा। मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नई वीडियो में, तब तक अपने सेहत का अच्छे से ख्याल रखिए। Tata bye bye.